Hello friends, welcome to Angular 9। ये हमारा 46 ट्यूटोरियल है एंगुलर का, जिसमें हम लोग बात करेंगे View Encapsulation की। View Encapsulation से मतलब ये है, इनकैप्सुलेट का मतलब होता है जैसे कैप्सूल होती है उसमें का जो दवाई होती है उसके अंदर बंद रहती है, उसी तरह से हमारा कोड भी इसके अंदर बंद रहता है। तो कहने का मतलब क्या है, एग्जाम्पल समझाते हैं आपको। तो सबसे पहले देखिए ऐप कंपोनेंट सी एस में आ जाता हूँ मैं, और यहाँ पर मैंने क्या किया है, कंटेनर मार्जिन टॉप 300 पिक्सल रखा है और कलर मैंने ब्लू दिया है यहाँ पर पैराग्राफ का। इसे मैं सेव कर लेता हूँ और आउटपुट को अपने चेक करेंगे एक बार। तो आउटपुट को चेक करते हैं, ये रिफ्रेश हुआ हमारा, और यहाँ पर मैंने और यहाँ पर डालना है विजय CS Geeks, सर्वर को ऐड किया और एड अ ब्लू प्रिंट किया। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो विजय CS Geeks है ये ब्लू में नहीं आ रहा है, और ऐड अ न्यू सर्वर है ये भी ब्लू में नहीं आ रहा है, जबकि ये दो के दो पैराग्राफ है हमारे। अगर मैं देखूँ cockpit dot component dot H T M L file में, तो यहाँ पर देखिए ऐड अ न्यू सर्वर, ये भी हमारा पैराग्राफ है, और जो दूसरा है हमारा सर्वर एलिमेंट, इसकी एच टी एम एल फाइल देखूँ तो ये भी हमारा एक पैराग्राफ है, लेकिन ये दोनों के दोनों हमारे ब्लू में नहीं आ रहे। तो ब्लू में क्यों नहीं आ रहे, तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं। ब्लू में इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि जो हमारी सी एस एस फाइल है वो एंगुलर द्वारा इनकैप्सुलेट कर दी गई है। अब आप बात करेंगे कि एंगुलर द्वारा इनकैप्सुलेट क्यों करी गई है, क्योंकि जो आपकी सी एस एस होती है वो क्या होती है, अगर आप सी एस एस की एक फाइल लिखते हैं उसमें एक कोड लिखते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर पी लिखा है, तो ये जो कोड है वो पूरे प्रोजेक्ट में अप्लाई होना चाहिए, जहाँ भी पैराग्राफ यूज़ करेंगे वहाँ पर ब्लू हो जाना चाहिए। लेकिन एंगुलर क्या करता है, इसको इनकैप्सुलेट कर देता है, उस कंपोनेंट में ही बात के रख देता है जिस कंपोनेंट में ये यूज़ हुआ है। तो देखिए जिस कंपोनेंट में ये फाइल होगी सी एस एस वाली, उसी कंपोनेंट के अंदर ये पी वाला यूज़ होगा। यहाँ पर आप पैराग्राफ यूज़ करेंगे वही कलर ब्लू में आएगा, बाकी कोई भी कलर ब्लू में नहीं आएगा। इसको ये इनकैप्सुलेट कर देता है। और इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर आप चाहते हैं कि अलग-अलग कंपोनेंट में आपके अलग-अलग तरह के सी एस एस की डिज़ाइनिंग, कलर, पैराग्राफ का कलर या फिर मार्जिन हो गया, वो सब चीज़ अलग आए, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अलग-अलग फाइल को रख सकते हैं सी एस एस में। इसलिए एंगुलर इस तरह से बिहेव करता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक ही सी एस एस फाइल, जो ऐप कंपोनेंट C S S file हो, इसका जो पैराग्राफ हो वो सारे कंपोनेंट में अप्लाई हो, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कोड में चेंजेस लेके आने पड़ेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या करता हूँ मैं, सर्वर एलिमेंट कंपोनेंट और टी एस फाइल है, यहाँ पर तो छोटा सा चेंज करूँगा। यहाँ पर जो हमने स्टाइल यू आर एल लिखा है, इसके बाद मैं यहाँ पर एक चीज़ लिखता हूँ। सबसे पहले लिखूँगा इनकैप्सुलेशन, और उसके बाद लिखता हूँ मैं यहाँ पर व्यू encapsulation और फिर हम लिखते हैं यहाँ पर डॉट, यहाँ पर तीन चार तरह के ऑप्शन आ रहे हैं जिनके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन इस टाइम पे आपको जो यूज़ करना है वो है नन। इसे जब आप इसे यूज़ करेंगे तो इसमें यही बताएगा इस मतलब इस कंपोनेंट में ये जो सी एस एस की फाइल है वो अप्लाई हो सकती है, इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इससे इसे करने का फ़ायदा क्या होगा, देखिए कि जो आप यहाँ पर डिफाइन करेंगे इसकी कंपोनेंट की सी एस एस फाइल में वो ग्लोबली अप्लाई होगा। अगर मैं इस कोड को यहाँ पर लिखता इस वाले कंपोनेंट में, तो इस कंपोनेंट की जो सी एस एस फाइल है उसमें जो अप्लाई होता वो सारे किस में अप्लाई होता, सारे कंपोनेंट में अप्लाई होता ग्लोबली। कॉपी कर लूँगा यहाँ पर से और इसके कंपोनेंट में यहाँ पर जाके पेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं इसे ब्लू से चेंज करके रेड कर देता हूँ। रेड कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, लेबल लिखूँगा। जो लेबल होगा उसका कलर भी मैं चेंज कर लेता हूँ, ये दिखाने के लिए कि यहाँ पर जो चेंजेस आप करेंगे वो ग्लोबली अप्लाई होंगे, तो उसका कलर मैं रख लेता हूँ रेड और इसे सेव कर लूँगा। तो यहाँ पर देखेंगे पहली बात तो हमारा जो लेबल है वो भी रेड आ रहा है, जो और ये पैराग्राफ है वो भी रेड आ रहा है। Vijay Vijay C S Geeks add server add a blueprint, तो ये भी देखिए हमारी रेड आ रही है इटैलिक में। तो आप ये समझ सकते हैं कि कैसे आप किसी भी एक कंपोनेंट की फाइल को, सी एस एस फाइल को पूरे ग्लोबली अप्लाई कर सकते हैं अगर आप ऐसा चाहते हैं तो। लेकिन ज़्यादातर जो प्रोजेक्ट होते हैं उनमें ऐसा नहीं होता है। आप ये चाहते हैं कि हर एक कंपोनेंट का अलग अलग स्टाइलिंग और अलग तरीके से हो, तो आप इसे बाय डिफ़ॉल्ट वैसे ही छोड़ सकते हैं। इस कोड को आप हटा सकते हैं जो आपने यहाँ पर लिखा है इनकैप्सुलेट व्यू इनकैप्सुलेट नन, इनको आप हटा देंगे तो आपको क्या होगा, पहले से बिहेव करने लगेगा ये, जैसे पहले बिहेव करता है जिस कंपोनेंट की जो सी एस एस फाइल होगी उसी को देखेगा और उसी के हिसाब से अपने प्रोजेक्ट में चेंज लेके आएगा। Thank you for watching this video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर आपको मिलते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह के फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे video. Good bye, take care.